हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज एक न्यू वीडियो के साथ, क्योंकि सबसे पास में फाइनेंशियल मैनेजमेंट के एग्जाम है बीकॉम ऑनर्स के अंदर, तो आज फाइनेंशियल मैनेजमेंट का और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताऊं तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट में कैपिटल बजटिंग का क्लास स्टार्ट हो चुका है। बहुत जल्दी आज या कल तक अपलोड भी हो जाएगा। रिवीजन सेक्शन जिसके अंदर जिन बच्चों को दिक्कत हो रही थी ना, वो वन शॉट में पूरा रिवाइज कर लेंगे सर, वन शॉट में मजा आने वाला है रिवीजन में एफएम के अंदर। तो मैं कैपिटल बजटिंग ही पहले रिवाइज करवा रहा हूं, जो कि बहुत ज्यादा बच्चों को दिक्कत हो रही थी। तो मैं आज, आज की वीडियो किस लिए है सर? आज की वीडियो है मोस्ट एक्सपेक्टेड चैप्टर, जिसमें से सवाल आने ही आने हैं, प्रैक्टिकल वाले, जिसमें से सवाल आने के चांसेस मोस्ट फ्रिक्वेंटली है और आने हैं। तो मैं कुछ चैप्टर बता देता हूं, बच्चे ये भी डिसाइड करते हैं कि कौन सा चैप्टर करना है कौन सा छोड़ना है, और मैं उसी सीक्वेंस में बताऊंगा जिस सीक्वेंस में करना है। नंबर वन लीवरेज, नंबर दो वैल्यू ऑफ फर्म। ये उन चैप्टर के नाम बता रहा हूं जो कि बहुत एक्सपेक्टेड है। इसको थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर भी बोलते हैं और किताब में आपको, नोट्स में आपको और हर जगह थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर से मिलेगा। नंबर तीन डिविडेंड सर, नंबर चार cost of capital sir, number पांच कैपिटल बजटिंग। और सर इस चैप्टर को मैं सिर्फ और सिर्फ आपको तीन से चार घंटे में मैं पूरा कवर करने वाला हूं, जिसमें से डेढ़ घंटे की मैंने रिकॉर्डिंग ऑलरेडी कर ली है। कम से कम दो घंटे और लेके पूरा चैप्टर खत्म, चाहे बच्चा कैसे भी कर रहा हो। इनिशियल एक दो वीडियो देखेंगे पहले वाली बेसिक बेसिक, उसके बाद तीन से चार घंटे में चैप्टर खत्म हो जाएगा आपका ये। इसके बाद सर कोई और चैप्टर बिल्कुल अभी बताते हैं, और कौन से चैप्टर आने के चांसेस बनते हैं। वर्किंग कैपिटल और आपका ऑपरेटिंग साइकिल मोस्ट एक्सपेक्टेड। वैसे तो इसके अंदर अभी और भी चैप्टर पेंडिंग रह गए, ईबीआईटी रह गया, और भी काफी सारे चैप्टर है, टाइम वैल्यू ऑफ मनी रह गया, काफी सारे चैप्टर पेंडिंग रह गए हैं। लेकिन मैं बात करूं तो इन चैप्टर के आने के चांसेस बहुत बहुत ज्यादा है हमारे एग्जाम के अंदर। तो सर पहले कौन सा चैप्टर करें? वही अगेन मैं कितनी बार बता चुका हूं मैं पहले भी, एक दो और ये तीन और नंबर चार। सॉरी मैं थोड़ी सी नंबरिंग मैं गलत कर दी है, आप इसको फटाफट करिए सर और बिलीव करिए। ये हो गया आपका नंबर तीन और ये हो गया चार। ये चार चैप्टर अगर जो बच्चा चाहता है खत्म करना है दो दिन में खत्म कर सकता है। ये चार चैप्टर दो दिन में, बशर्ते कॉन्सेंट्रेट एफएम पे हो कि भैया आज तो देखो 25 तारीख हो गया, चार दिन बाद एग्जाम है, तो अब तो एफएम एफएम के लिए निकाला होगा ना अपने टाइम तो। तो एफएम पे अगर आप फोकस्ड हो तो चार दिन में खत्म हो सकता है ये सिलेबस पूरा का पूरा। सर यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो, अगेन मैं कहूँगा यस यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो है, लेकिन जो बच्चे एप्लीकेशन पे हमारे साथ एनरोल हैं उन बच्चों के लिए मैं कहना चाहूँगा, जितने बच्चे एप्लीकेशन पे एनरोल हैं उन सभी को मैंने स्टार लगा दिया है। आप एक काम कर सकते हैं कि आप, मैं क्या करूँ, आ, आपको मैं कस्टमर केयर का नंबर दे देता हूं, जो भी आपकी क्वेरी हो ना उस पर पूछिए, वो मेरे से कंसर्न करके आपका कोई ना कोई समाधान, कोई ना कोई सोल्यूशन जरूर निकालेंगे। डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं लिंक, तो कुछ ना कुछ तो हम आपके लिए बेस्ट करेंगे चार दिन में किस तरीके से आप पास हो जाओ। इसके बाद सर आपने कर लेना है ये वाला नंबर पांच पे, ये एक दिन के आधे दिन में खत्म हो जाएगा। देखिए ये सारा चैप्टर निपटाइए एक दिन में, जिसने कर रखा है और रिवीजन करें, और ये एक दिन में खत्म हो जाएगा नंबर पांच। ये पूरा वन डे दीजिए आप इसको प्रैक्टिस वगैरह लेके। तो अगर इस तरीके से आप सारा करते हैं तो आपके 50 40 नहीं पूरे 75 यानी आपका 100% पेपर कवरअप हो जाता है फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर। तो होपफुली आप इसी गाइडेंस पे करेंगे। लग जाइए पढ़ने को, समय नहीं बचा है, टाइम नहीं बचा है। आपने जो भी दो से तीन मिनट इस वीडियो के अंदर स्पेंड किया है, बिल्कुल भी समय नहीं बचा है। आप लग जाइए, मेहनत करिए और फटाफट से निपटाइए। लीवरेज देखिए बहुत सिंपल है, आप करके ट्राई करिए। बहुत बच्चे पता है क्या कर रहे हैं, क्विट कर रहे हैं, यार अब पढ़ानी, कुछ स्टडी मटेरियल नहीं लिया, ये नहीं लिया। एप्लीकेशन पे सर सब कुछ डाल दिया है, नोट्स थे वो भी डाल दिए हैं। टेन ईयर लीजिए, शिवदास का अवेलेबल है नियर बाय शॉप से। अगर आपको दस रुपए किराए खर्च करके भी कहीं दूर जाना पड़े, घर के पास नहीं मिल रहा, तो जाइए बुक स्टोर पे और खरीद लीजिए, क्योंकि बुक खरीदने का वक्त गया। टेन ईयर खरीदिए और जैसे जैसे मैंने वीडियो है और सारे क्वेश्चंस मैंने करवाए हुए हैं और फटाफट से निपटाइए। होपफुली आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे, मेरी फीलिंग को समझ पा रहे होंगे कि सर वक्त नहीं बचा है, डू एंड डाई की सिचुएशन है। और आप खुद से प्रॉमिस करिए कि सर पांच दिन बचे हैं, पांच भी छोड़ो, पांचवें दिन तो पेपर है, चार दिन बचे हैं, चार दिन में खत्म करना है बस किसी तरीके से। तो चार के जगह तीन दिन में भी खत्म कर सकते हो, लेकिन ट्रस्ट ऑन यू। आप अगर कहते हो कि सर हम कर सकते हैं, दैट मीन्स कर सकते हो। और अगर आपने बोल दिया सर मेरे से नहीं होगा, तो भगवान भी आपसे नहीं करवा सकता आके। तो उठाइए पेन और लग जाइए। सर अगले पेपर को छोड़िए, पहले एफएम को खत्म करिए, जो आपका एक और सब्जेक्ट है उसके लिए आपको जो भी टाइम मिला है थ्योरेटिकल है, जिसने एमए लिया है एमए, और जिसने अदर सब्जेक्ट लिया है उसके लिए अलग से स्ट्रेटेजी लेके आएंगे। सबसे पहले आप इसको फटाफट से कंप्लीट करिए। Thank you so much student video देखने के लिए, और अपने दोस्तों को शेयर करिए। हर बच्चा पास होना चाहिए, साल बचाना है आपको, खुद का भी और अपने दोस्तों का भी। सब एक साथ मिलके करोगे तो बहुत अच्छे आपके मार्क्स आएंगे। एक दूसरे की हेल्प करते रहो। Thank you so much.